Hello everyone, welcome to study IQ. Study IQ में ये है भाग दो। सेकेंड वीक जो है इसमें 200 क्वेश्चन है, इसलिए मैंने सेकंड वीक को दो पार्ट में डिवाइड किया है। इसका जो पहला पार्ट है वो अब से दो घंटे पहले अपलोड कर दिया था, तो पहले आप उसको देखें फिर इसको देखें। तो 108 क्वेश्चन तक मैंने उसमें कवर कर लिए थे, इसमें मैं 109 से स्टार्ट करूंगा। तो शुरू करते हैं सेकंड वीक के current अफेयर। और हमारे पेन ड्राइव कोर्सेज IBPS और SSC CGL के लिए उपलब्ध हैं। अगर आप खरीदना चाहें तो इस नंबर पर कॉल करके खरीद सकते हैं या फिर studyiq dot com पर जाकर आप ज़्यादा इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। मैंने इससे पिछले वीडियो में क्वेश्चन आपसे पूछा था कि जो इंडियन गर्ल्स की अंडर 18 टीम है वो कौन से नंबर पे फिनिश करी है रग्बी सेवन्स टूर्नामेंट जो पेरिस वर्ल्ड गेम्स हुए थे। मैंने गलती से आंसर आपको फर्स्ट बता दिया था, तो इसका आंसर फिफ्थ है, ये याद रखिए। I regret the error, fifth है, गलती से वो मैंने फर्स्ट बोल दिया था तो मैंने दोबारा इसे में डाला है, तो ये गलती नहीं करनी है। खैर, तो 108 क्वेश्चन मैंने उस वीडियो में कवर कर लिए थे और अब मैं 109 क्वेश्चन से स्टार्ट करता हूँ। Which company has launched its first digital hub in Asia Pacific region in Bengaluru? इनमें से कौन सी कंपनी है जिसने अपना पहला digital hub Asia Pacific region के अंदर इनका पहला डिजिटल हब है ये, और बेंगलुरु में इन्होंने बनाया है। इस कंपनी का नाम है ओरेकल, और एक प्रोडक्ट आपको जरूर पता होगा ओरेकल का, वो है जावा। और वाइस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के लिए ऑपोजिशन पार्टीज ने अपना नॉमिनी किसे बनाया है? अभी एक तो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हो रहे हैं जो भी होने ही वाले हैं, उसमें रामनाथ कोविंद और मीरा कुमार का आपस में मुकाबला होगा। रामनाथ कोविंद एनडीए के और मीरा कुमार यूपीए की नॉमिनी है। और जो उपराष्ट्रपति चुनाव होंगे 5 अगस्त को, इसमें ऑपोजिशन पार्टीज का नाम अभी आ गया है, उनकी तरफ से हैं गोपाल कृष्ण गांधी, ये महात्मा गांधी जी के ग्रैंडसन हैं, पोते हैं, और 18 पार्टियों ने मिलकर इनका नाम, अब 18 पार्टियों ने इनका नाम सुझाया है। और वेस्ट, वेस्ट बंगाल के, पश्चिम बंगाल के ये गवर्नर भी रह चुके हैं। तो गोपाल कृष्ण गांधी हैं nominee opposition. Which bank has waived charges for fund transfer of up to eleven, one thousand rupees through IMPS to promote small transaction? कहने का मतलब हजार रुपए तक ये bank अगर आप IMPS करते हैं तो कोई चार्ज आपसे नहीं लेगा, क्योंकि ये स्मॉल ट्रांजैक्शंस को प्रमोट करना चाहता है। अभी तक ये 5 रुपए चार्ज करता आया था और सर्विस टैक्स एक्स्ट्रा। अब जीएसटी जो है वो 18% की रेट से एप्लीकेबल होगा सारे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन पे, तो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन महंगे हो जाएंगे। पहले जो banking सर्विसेज थी 15% सर्विस टैक्स लगता था लगभग, अब 18% जीएसटी में इनको डाल दिया है, तो banking की सारी सुविधाएं महंगी होने वाली हैं। ये bank जिसने ये किया है ये है State Bank of India. State Bank of India की चेयरमैन है अरुंधति भट्टाचार्य। सेबी ने 27 लाख रुपए का फाइन लगाया है इनमें से कौन सी नॉन banking फाइनेंशियल कंपनी पे, क्योंकि ये कानून तोड़ रही थी और अपनी जो पब्लिक होल्डिंग और डिस्क्लोजर है उनके कानूनों का उल्लंघन कर रही थी। ये नॉन banking फाइनेंशियल कंपनी है सन गोल्ड कैपिटल। तो नॉन banking फाइनेंशियल कंपनी होती है जिसके पास रिजर्व bank ऑफ इंडिया की तरफ से फुल फ्लैश banking लाइसेंस नहीं होता, तो ये होती है नॉन banking फाइनेंशियल कंपनी।
नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने अभी अभी बैन लगाया है इनमें से कौन सी चीज़ों के ऊपर, इनमें से कौन सी चीज़ों पे? तो पतंग उड़ाने के लिए जो मांझा हम यूज़ करते हैं, जो धागा, उसे मांझा बोलते हैं, सिंथेटिक और लाइन नाइलॉन से बना हुआ जो मांझा है उस पर बैन लगाया है। याद रखिए नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल जो है ये एक तरह का कोर्ट है, ये स्पेशल केसेस सुनता है जो एनवायरनमेंट से रिलेटेड होते हैं, और इसके जो अभी हेड हैं वो हैं जस्टिस स्वतंत्र कुमार, ये भी याद रखिए। और ये पिटीशन डाला था पेटा ने, people for ethical treatment of animals ने, और फिर ये फैसला लिया गया है। भारतीय टीम के नए कोच कौन बने हैं? क्रिकेट की बात हो रही है, इंडियन क्रिकेट टीम के नए कोच अपॉइंट किसे किया गया है? ये भारत के लिए 80 टेस्ट और 150 वनडे खेल चुके हैं। बॉलिंग कोच होंगे जहीर खान, लेकिन ओवरऑल कोच होंगे रवि शास्त्री। सो आंसर है रवि शास्त्री। इनमें से कौन सा कंट्री है जिसने सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज कर दिया है, यानी जो समलैंगिक है वो आपस में विवाह कर पाएंगे अब, और ये डिसीजन लेटेस्ट अभी लिया है माल्टा ने। माल्टा, माल्टा की कैपिटल है वल्लेटा और करेंसी है यूरो। इनमें से कौन सा देश है जिसने मेडल टैली को टॉप किया 2017 का एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप जो भुवनेश्वर के अंदर हुआ था? उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप अभी भी खत्म हुए हैं। इनमें नंबर 1 कंट्री आया है इंडिया। इंडिया ने टोटल 29 मेडल जीते हैं, 12 गोल्ड, 5 सिल्वर और 12 ब्रॉन्ज, तो हो गए उना-, अ, 29। चाइना सेकंड आया है, चाइना ने 20 मेडल जीते हैं, तीसरे नंबर पे था कजाकिस्तान। तो ये याद रखिए। एक और चीज़, इस, अ, चैंपियनशिप का जो मैस्कॉट था, मैस्कॉट जनरली एक जानवर होता है जो लोकल ट्रेडिशन को दिखाता है, वो था ओली। क्योंकि आपको जा-, आपको पता होगा उड़ीसा में एक बीच है जिसको बोलते हैं गहिरमठ बीच, और गहिरमठ बीच पे ऑलिव रिडली टर्टल पाए जाते हैं। ये खास तरह के कछुए होते हैं जो पानी में रहते हैं, लेकिन अंडे वगैरह देने के लिए ये बीच के ऊपर आते हैं, ऑलिव रिडली टर्टल। इनमें से कौन सा राज्य है जिसने टॉप किया है पहली बार कंट्री में, अ, 43 लाख सॉइल हेल्थ कार्ड इन्होंने फार्मर्स को बांटे हैं पिछले 2 साल में। सॉइल हेल्थ कार्ड जो होते हैं ये होते हैं, इसमें अगर सॉइल में कोई कमी है, फॉर एग्जांपल अगर कोई फर्टिलाइज, अगर कोई नाइट्रोजन की कमी है, पोटेशियम या फास्फोरस इनकी कमी है, तो सॉइल हेल्थ कार्ड वगैरह पे लिख देते हैं, जिससे फार्मर उसी हिसाब से फिर खाद खरीद सकते हैं। 43 लाख सॉइल हेल्थ कार्ड बांटे छत्तीसगढ़ ने, छत्तीसगढ़ ने। और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो हैं बल-, बलराम जी दास टंडन और मुख्यमंत्री हैं डॉक्टर रमन सिंह। हमारे एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं राधा मोहन सिंह। अभी केंद्र सरकार ने अभी अभी एलोकेट करा है कितना अमाउंट गोवा को स्वदेश दर्शन स्कीम के तहत। यहाँ पे कोस्टल टूरिज्म सर्किट बनेंगे। टूरिज्म सर्किट का मतलब ये होता है कि कहीं पे एक मेन इमारत होती है और उस इमारत के आसपास जो चीज़ें होती हैं उन्हें देखने के लिए फिर एक सर्किट बना दिया जाता है। जैसे दिल्ली में तुगलकाबाद सर्किट बन रहा है, मेहरौली कुतुब मीनार वाला सर्किट बन रहा है, हौज खास वगैरह जिसमें कवर करेंगे। तो इस तरह से कई सारे टूरिज्म सर्किट बन रहे हैं और ये कई सारे थीम्स पे बनाए जा रहे हैं, हेरिटेज, वाइल्ड लाइफ, जिसको जो पसंद है उस हिसाब से इससे हम ज़्यादा फॉरेन एक्सचेंज अर्न कर पाएंगे। तो कई तरह की स्कीम है इसमें जो चला रखी है। एक हृदय स्कीम है, अ, एक प्रसाद स्कीम है और एक स्वदेश दर्शन स्कीम है। ये सब टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए हैं। और इसमें टोटल जो खर्चा है वो लगेगा 100 करोड़ रुपए जो अलॉट किया है गोवा को। गोवा के मुख्यमंत्री हैं मनोहर पारिकर।
कौन से शहर का ट्रैफिक Police है जिसने एक ट्रैफिक सेंटिनल मोबाइल एप्लीकेशन का इंप्रूव्ड वर्जन लॉन्च किया है? ये ट्रैफिक पे, ये जनरल पब्लिक को भी अलाउ करेगा कि वो ट्रैफिक ऑफेंसेस, अगर कोई मान लीजिए लाल बत्ती तोड़ के निकल रहा है, ये सब वो रिपोर्ट कर पाएंगे इससे। और ये स्कीम पहले भी दिसंबर 2015 में लॉन्च हुई थी, ट्रैफिक सेंटिनल स्कीम, लेकिन अभी इसको इंप्रूव कर दिया गया और ज़्यादा ये लॉन्च करी है दिल्ली ने। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अभी अभी इनमें से कौन सा इनका जो सेंटेंस है वो अमेंड किया है, उसमें संशोधन किया है। अब इन्होंने banks को ये ताकत दे दी है कि वो बैंकरप्सी प्रोसीडिंग्स को स्टार्ट कर सकते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये किसके लिए किया है? ये किया है इन्होंने cases to be accorded priority by the NCLT, वो केसेस जो एनसीएलटी प्रायोरिटाइज करेगा उन्हें। जैसे गुजरात हाई कोर्ट ने रिजर्व बैंक को कहा था कि वो एसआर स्टील के रिक्वेस्ट पे कहा था ये करने को, और ये बारह वन ऑफ द ट्वेल्व कंपनीज हैं जो RBI ने आइडेंटिफाई की हुई हैं। तो पहले बैंकरप्सी जो प्रोसीडिंग्स थे वो बहुत मुश्किल होते थे, लेकिन अब काफ़ी ताकत बैंकों को दी गई है, वो अब जो प्रोसीजर होता है पूरे बैंकरप्सी का उसको इनिशिएट कर सकते हैं। इनमें से किस व्यक्ति ने FIA world motor sports council के भारत के रिप्रेजेंटेटिव पद से इस्तीफा अभी अभी दे दिया? इनका नाम है विजय माल्या, और इनको इतना ही नहीं बल्कि federation of motor sports club of India उससे भी इनको रिजाइन करना पड़ा, इनको रिमूव कर दिया गया विजय माल्या, क्योंकि ये डिफॉल्टर हैं और ये देश छोड़ के भागे हुए हैं। इनमें से कौन सा भारत का कोर्ट है जिसने एक ऑर्डर दिया है कि तीन महीने का स्टे लगेगा? सेंटर का जो रूल है कि हम स्लॉटर के लिए कैटल का खरीद फरोख्त नहीं कर सकते, तो इस पर तीन महीने का स्टे लगाया है। ये किया है सुप्रीम कोर्ट ने। एपेक्स कोर्ट कहते हैं या सुप्रीम कोर्ट कहते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सबसे पहले ये जो मदुरई बेंच है मद्रास हाई कोर्ट का, उसने कैटल ट्रेड जो रूल्स हैं उन पर चार हफ्ते का स्टे लगाया था, फिर सुप्रीम कोर्ट में ये आया और वहां पे अब इन्होंने ये किया है। इसके अलावा एक और चीज़ याद रखिए, उत्तराखंड हाई कोर्ट का निर्णय था कि जो गंगा और यमुना है उन्हें लिविंग एंटिटी का स्टेटस दिया, दे दिया जाए, यानी गंगा और यमुना को अगर आप नुकसान पहुंचाते हैं तो वो उतना ही उस तरह देखा जाएगा कि आप किसी जिंदा आदमी को नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो लिविंग ह्यूमन का स्टेटस दे दिया जाए। उस पर सुप्रीम कोर्ट ने हाँ कर दी है, तो उस पर उस पर एक्चुअली स्टे लगा दिया सुप्रीम कोर्ट ने, तो उस पर अभी सुप्रीम कोर्ट सुनेगा और फिर निर्णय लेगा, तो उस पर भी स्टे लगा दिया। इनमें से किस व्यक्ति को DHFL जनरल इंश्योरेंस कंपनी का एमडी और सीईओ अपॉइंट किया गया है, नियुक्त किया गया है? ये एक जनरल इंश्योरेंस कंपनी है, वाधवान ग्लोबल कैपिटल के द्वारा प्रमोटेड है, इनका नाम है विजय सिन्हा। इनमें से किस व्यक्ति को गवर्निंग बोर्ड में चुन लिया गया है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के? याद रखिए इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के जेनेवा में। इनका नाम है राजीव दुबे और ये एक भारतीय हैं। ये महिंद्रा एंड महिंद्रा के एचआर और कॉर्पोरेट सर्विसेज के प्रेसिडेंट भी हैं, तो इनको चुन लिया गया है। और इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का जो हेड है इस वक्त उसका नाम है गाय राइडर।
यूनियन कैबिनेट ने अभी अभी अपना post ex post facto approval दे दिया है for enhancement of the age of superannuation of medical officers of CAPF and Assam Rifles from 60 years to what age. कहने का मतलब जो पहले 60 इयर्स एज थी अब उससे बढ़ा के जो मेडिकल ऑफिसर हैं जो सीएपीएफ और असम राइफल्स में, उनकी एज अब कितनी हो सकती है, ये ऑफिसर को रिटेन करने के लिए किया गया है जिससे वो लंबे समय तक कार्य कर सकें। इसको बढ़ा के कर दिया है पैंसठ साल। इनमें से कौन सा देश है जिसने एक नया प्रोजेक्ट लॉन्च करा है जिसका नाम है ग्रैंड ट्रंक रोड, क्योंकि सत्तर साल पूरे हो गए हैं इंडिया की पार्टीशन के। ये किया है ब्रिटेन ने, ब्रिटेन ने किया है और यहाँ की करेंसी है पाउंड। भारत और बांग्लादेश इन्होंने डिसाइड किया है कि ये खाओ तलान टुई पुई रिवर के ऊपर एक ब्रिज बनाएंगे। तो ये कहाँ पे लोकेटेड है, कहाँ पर ये बनेगा? इसको हम करनाफुली रिवर भी बोलते हैं, करनाफुली। ये रिवर है मिजोरम में, मिजोरम के अंदर है ये। मिजोरम के गवर्नर हैं निर्भय शर्मा, निर्भय शर्मा। मिजोरम का 318 किलोमीटर का बॉर्डर पड़ता है बांग्लादेश के साथ। सुमिता सन्याल, इनका निधन हो गया। ये मशहूर क्या थी? तो ये बहुत ही मशहूर एक्टर थी। आनंद मूवी में इन्होंने काम किया था जिसमें राजेश खन्ना थे, अमिताभ बच्चन थे, और आशीर्वाद मूवी में भी काम किया था। दो सबसे फेमस इनकी मूवी है, तो ये एक्ट्रेस थी। एल्सा मार्टिनेली, इनका भी निधन हो गया। ये अपने कौन से रोल के लिए जानी जाती हैं? ये इटली से थी और इनका जो सबसे फेमस जो रोल है वो है the Indian fighter, the Indian fighter. Space exploration project group ये लॉन्च कर रहा है एक simulated Mars and moon colony जिसका नाम इन्होंने रखा है मार्स। ये कहाँ पे कर रहा है? यानी कहने का मतलब जैसा वातावरण मंगल ग्रह और चांद पे होता है वैसा ही एक तरह का मकान वगैरह बनेंगे, कॉलोनी लॉन्च कर रहा है। तो ये लॉन्च कर रहा है पोलैंड के अंदर। सो आंसर है पोलैंड। और बेसिकली इसमें सिक्स वॉलंटियर हैं एस्ट्रोनॉट्स जो मिलके काम करेंगे और मार्स पे रहेंगे लगभग दो हफ्ते। तो ये एक तरह का साइमुलेशन है और पोलैंड की राजधानी है वॉर्सो और करेंसी है ज़लोटी। इनमें से कौन सी स्पेस एजेंसी है जिसने अभी अभी एक लॉन्च फेलियर देखा, क्योंकि ये अपना लॉन्ग मार्च फाइव रॉकेट उड़ा रही थी तो वो फेल हो गया। ये है चाइना की चाइनीज नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन जिसको बोलते हैं सी एन सी ए, चाइना की। ये एक फेलियर हो गया और इसका इन्होंने नाम रखा था चबी फाइव। चाइना का ये सबसे बड़ा और सबसे इंपॉर्टेंट लॉन्च व्हीकल है। लॉन्ग मार्च याद रखिए, लॉन्ग मार्च फाइव, इसको चबी फाइव भी बोलते हैं। ये पच्चीस टन तक वजन लेके उड़ सकता है। कितने गांव हैं मराठवाड़ा में और विदर्भा में जो World Bank backed national ground water management and improvement scheme का हिस्सा होंगे? मराठवाड़ा और विदर्भ आप जानते हैं पानी की बहुत शॉर्टेज रहती है। यहाँ पे दो हज़ार गांव हैं जो इस प्रोजेक्ट का हिस्सा होंगे, जिससे सिंचाई के लिए किया गया है। और पहला जो इसका प्रोजेक्ट है वो बुंदेलखंड में शुरू भी हो गया है। इसके अलावा कालाहांडी, बोलनगीर, कोरापुट वगैरह उड़ीसा भी कवर होगा इसमें। टोटल छह हज़ार करोड़ का प्रोजेक्ट है जिस जो आधा पैसा वर्ल्ड बैंक लगाएगा, आधा हमारा जल संसाधन विकास मंत्रालय लगाएगा। Water resources development, Ganga rejuvenation, जिसकी मंत्री हैं उमा भारती।
इप्सॉस कंपनी द्वारा एक सर्वे किया गया है, उसके हिसाब से भारत में सबसे इन्फ्लुएंशियल ब्रांड कौन सा है, सबसे इन्फ्लुएंस जिसका सबसे ज्यादा है। पहले नंबर पे है गूगल, गूगल के सीईओ भारतीय हैं, इनका नाम है सुंदर पिचाई, और दूसरे नंबर पे है माइक्रोसॉफ्ट, और तीसरे नंबर पे है फेसबुक। पतंजलि जो है बाबा रामदेव का वो चौथे नंबर पे है, और रिलायंस जियो नौवें नंबर पे है। एकमात्र फाइनेंशियल ब्रांड है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ये दसवें नंबर पे है। इनमें से कौन से इंडियन बॉक्सर हैं जिन्होंने सिल्वर मेडल जीता है एशियन यूथ बॉक्सिंग चैंपियनशिप जो थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में हुई थी? भारत ने एक सिल्वर और पाँच ब्रॉन्ज जीते हैं, तो पाँच ब्रॉन्ज वालों का नहीं पूछेंगे, लेकिन एक सिल्वर वाले का जरूर पूछेंगे नाम। इनका नाम है सचिन सिवाच। हमारा जो हेल्थ मिनिस्ट्री है उसने अभी अभी लॉन्च करा मिशन परिवार विकास, एक सौ छियासी डिस्ट्रिक्ट के अंदर लॉन्च करा है सात राज्यों के। तो ये वो राज्य हैं जिनमें टोटल फर्टिलिटी रेट कितने से ज़्यादा है, कितनी या उससे ज़्यादा, तो ये है तीन और उससे ज़्यादा, इसमें लॉन्च करा है मिशन परिवार विकास। और ये उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान, झारखंड, छत्तीसगढ़ और असम में किया है। ये जो डिस्ट्रिक्ट हैं ये भारत की अट्ठाईस परसेंट आबादी बनाते हैं। ये जो इनके डिस्ट्रिक्ट हैं टोटल वन फोर्टी सिक्स, इनमें लॉन्च किया है। ये फैमिली प्लानिंग के, के लिए किया है, परिवार नियोजन के लिए। इंडियन रेलवेज लॉन्च कर रहा है गिव इट अप कैंपेन। इसमें वो ट्रैवलर्स को कह रहा है कि आप सब्सिडी मत लो ट्रेन टिकट्स के ऊपर। तो इसका जो ऑपरेटिंग रेशो है रेलवेज का वो कितना था दो हज़ार सोलह सत्रह के अंदर? ये पिछले सोलह सालों में सबसे बेकार हमारा ऑपरेटिंग रेशो रहा ninety six point nine percent, और इससे रेलवे के ऊपर तीस हज़ार करोड़ रुपए का बर्डन पड़ता है। तीस हज़ार करोड़ रुपए जो बिना मतलब का बर्डन पड़ता है वो पड़ता है। और पैसेंजर से ये कहा गया है कि आप अगर आप धनी हैं या आपके पास आपको लगता है सब कुछ है तो फिर आप अपनी सब्सिडी ना लें। चाइना ने एक एग्रीमेंट साइन किया है, एक बॉर्डर लॉ एनफोर्समेंट सेंटर बनाएगा वो, इनमें से कौन से कंट्री के साथ बनाएगा? इसमें जो बॉर्डर रिलेटेड क्राइम है, एक दूसरे के जो नागरिक हैं आपस में चले जाते हैं, क्राइम करते हैं, वो सब नहीं होगा। ये इन्होंने किया है नेपाल के साथ। सरकार ने इनमें से कौन से दो मंत्रालय को मिलाकर ये बना दिया है M O H U A, urban development and housing and urban poverty alleviation. तो दोनों को मिला के इन्होंने बनाया M O H U A. So दो डिपार्टमेंट है, अर्बन डेवलपमेंट एक तो, तो सेकंड, और दूसरा है housing and urban poverty alleviation. So answer है टू एंड थ्री। और अर्बन डेवलपमेंट और पॉवर्टी एलिवेशन इन सब के लिए जो मंत्री हैं वो हैं वेंकैया नायडू, जो इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर भी हैं। Department of industrial policy and promotion, इन्होंने साइन किया पैक्ट, एक एग्रीमेंट साइन किया है कौन से राज्य के साथ? यहाँ पे एक टेक्नोलॉजी और इनोवेशन सपोर्ट सेंटर बनेगा जिसको शॉर्ट में बोलते हैं टी I S C. ये इन्होंने पंजाब के साथ साइन किया है। अभी टोटल पाँच सौ टी I S C हैं जो पूरे वर्ल्ड में चलते हैं। तो पंजाब के साथ क्या है, कैप्टन अमरिंदर सिंह यहाँ के मुख्यमंत्री और वीपी सिंह बदनौरे यहाँ के गवर्नर हैं।
इनमें से कौन सा राज्य है जिन्होंने E inner line permit E I L P programme को स्टार्ट किया है? इससे जो विजिटर हैं इस राज्य में वो मैंडेटरी आईएलपी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, इनर लाइन परमिट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन कर सकते हैं। अभी तीन राज्य हैं जिनमें इनर लाइन परमिट का प्रावधान है। एक तो है अरुणाचल प्रदेश, दूसरा मिजोरम और तीसरा नागालैंड। इस अब आप ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हो। तो इनमें आंसर है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं पेमा खंडू और राजधानी है ईटानगर। अभी अभी एक model United Nation regional conference हुई, ये कहाँ पे हुई अभी इसको, और यूएस एम्बेसी ने ऑर्गेनाइज किया था यूथ थिंकर्स सोसाइटी के साथ मिलके, बारह कंट्रीज ने हिस्सा लिया था। ये हुई नेपाल की राजधानी काठमांडू में। Formula one Austrian Grand Prix किसने जीती? ऑस्ट्रिया की राजधानी है वियना। और मैंने पिछले वीडियो में आपसे पूछा था, जो पार्ट वन था इस वीडियो का, वियना में हेडक्वार्टर है ओपेक का, organisation for petroleum exporting countries, और इसको जीता है वल्तारी बोटास ने। ये जो बोटास, ये कौन सी गाड़ी चलाते हैं? मर्सिडीज चलाते हैं। अभी अभी पहला अध्याय विंग्स 2017 का हुआ, सब उड़े सब जुड़े। ये इनॉग्रेट किया गया था रीजनल कनेक्टिविटी को प्रमोट करने के लिए। तो ये बताइए ये कहाँ पे हुआ था? ये हुआ नई दिल्ली के अंदर। और हमारे नागरिक उड्डयन मंत्री अशोक गजपति राजू। एक बात और याद रखनी है आपको, आ, हमारे जो डायरेक्टर जनरल है सिविल एविएशन के, वो है B S Bhullar, B S Bhullar. इसके अलावा एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के जो चेयरमैन है वो हैं गुरु प्रसाद मोहपात्रा, गुरु प्रसाद मोहपात्रा। ये तीन पर्सन आपको याद रखने हैं। इसके अलावा एक चीज और याद रखिए, सरकार ने एक स्कीम चला रखी है उड़ान, उड़े देश का आम नागरिक, और इसमें जो अनसर्व्ड और अंडरसर्व्ड एयरपोर्ट है वो कनेक्टिविटी होगी। पहली उड़ान इसकी थी शिमला से दिल्ली। इनमें से कौन से भारत के म्यूजिक कंपोजर हैं जिनका sound track world sound track public choice award के लिए शॉर्टलिस्ट कर लिया गया है? इनका नाम है ए आर रहमान। और ए आर रहमान का जो साउंड ट्रैक है, इस मूवी का नाम है वाइसरॉयज हाउस। वाइसरॉयज हाउस को गुरिंदर चड्ढा नाम की डायरेक्टर हैं, इन्होंने डायरेक्ट किया है। Very very important, Gurinder Chadha. Gurinder Chadha ने एक फिल्म बनाई थी, ये फिल्म है बैंडिट लाइक हु. ये कमेंट्स में लिख के बताइए ये कौन से फुटबॉलर हैं बैंडिट लाइक ये, तो इनका नाम क्या है बताइए कमेंट्स में लिख के। The energy and resource institute जिसको बोलते हैं टेरी, इन्होंने पार्टनरशिप करी है अभी कौन सी कंपनी के साथ, दोनों मिलके ये जो इमर्जिंग टेक्नोलॉजी है उन पे कोलैबोरेट करेंगे, उनमें अपॉर्चुनिटीज को तलाशेंगे। और ये की है टेरी और कौन सी कंपनी ने मिलके, ये कंपनी है बी आर पी एल। और ये इन्होंने किया है रूफटॉप इलेक्ट्रिकल व्हीकल, मतलब जो जैविक ऊर्जा है उसके लिए किया है। और बी आर पी एल के सीईओ हैं मिस्टर अमल सिन्हा। मंगेश तेंदुलकर, इनका निधन हो गया, ये मशहूर क्या थे? तो ये मशहूर कार्टूनिस्ट थे, कार्टून बनाते थे। इनमें से कौन सा देश है जो आठवां अध्याय होस्ट करेगा थिएटर ओलंपिक्स का, जो 2018 के अंदर होंगे? थिएटर ओलंपिक्स इसको पहली बार ऑर्गेनाइज करेगा इंडिया और नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा। ये मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर और हमारे कल्चर मिनिस्टर हैं डॉक्टर महेश शर्मा, जो हमारे कल्चर और टूरिज्म के मिनिस्टर हैं। सो आंसर है इंडिया। और थिएटर ओलंपिक्स 1993 में स्टार्ट हुए थे डेल्फी ग्रीस के अंदर।
अभी अभी एक बुक है जिसका नाम है Narendra Damodar Das Modi the making of a legend. इसको लॉन्च करा आरएसएस के चीफ मोहन भागवत जी ने। तो इसको लिखा किसने है? इस किताब को लिखा है बिंदेश्वर पाठक जी ने, जो सुलभ इंटरनेशनल फाउंडे के फाउंडर हैं। इनमें से कौन सा राज्य है जो जिसको अभी अभी डिक्लेयर कर दिया गया है डिस्टर्ब्ड एरिया आफस्पा के तहत, armed forces special power act के तहत छह महीने और इसको डिस्टर्ब्ड एरिया घोषित कर दिया गया है। ये है नागालैंड। और हमने देखा था नागालैंड में काफ़ी तनाव था इस वक्त, और इसमें सिक्योरिटी फोर्सेस को ये ताकतें दी गई हैं कि वो कहीं पर भी सर्च कर सकती हैं, ऑपरेशंस कैरी आउट कर सकती हैं बिना किसी प्रायर नोटिस के। इनमें से कौन से दो कंट्री हैं जिन्होंने आपस में एग्री कर लिया कि सीरिया के अंदर हम साउथ वेस्ट सीरिया के अंदर हम सीज फायर कर देंगे। सीरिया में युद्ध चल रहा है, दमास्कस इसकी राजधानी है, और ये दो देश जो मिले, ये मिले यूएसए और रशिया। जी ट्वेंटी की साइडलाइंस पे ये मिले थे, ट्रंप और पुतिन। इन्होंने आपस में डिसाइड किया कि हम ये युद्ध थोड़े समय के लिए साउथ वेस्ट सीरिया में रोक देते हैं। भारत ने अभी अभी भारत ने अभी अभी एक आर्थिक सहायता प्रदान करी पांच लाख डॉलर की, कौन से कंट्री को, जिससे ये आईसिस के आतंकवादियों से लड़ सके। ये कौन सा देश है? ये देश है फिलीपींस। फिलीपींस ये देश है, और जो मरावी सिटीजन्स हैं उनके रिहेबिलिटेशन के लिए पैसा दिया गया है। फिलीपींस की राजधानी मनीला है और करेंसी है पीसो। फिलीपींस के जो प्रेसिडेंट है वो है रोड्रिगो दुतर्ते। हमारा जो परिवहन मंत्रालय है उनके हिसाब से 1.5 लाख जो पुल भारत में इंस्पेक्ट किए गए थे सेफ्टी ऑडिट में, उनमें से कितने बुरे हालात में थे? जो लगभग डेढ़ लाख से ज़्यादा ब्रिज हमने देखे, तो एक सौ सैंतालीस टोटल ब्रिज थे जो बुरी हालत में थे, जिनको जरूरत है तुरंत ठीक करने की। मिनिस्टर हैं हमारे नागरिक परिवहन मंत्री हैं नितिन गडकरी। इनमें से आ, कौन सी ऐसी चीज़ है जिसको ट्रेडमार्क कर दिया गया है? ट्रेडमार्क ये है मदर टेरेसा का जो ब्लू बॉर्डर्ड साड़ी है। मदर टेरेसा जी जो कलकत्ता की संत हैं, इन्हें कैननाइज कर दिया था वेटिकन ने, मतलब इन्हें संत की उपाधि दे दी थी और पोप ने दी थी ये। तो ये जो ब्लू बॉर्डर की साड़ी पहनती थी, इन्हें ट्रेडमार्क कर दिया गया है। ये कोई भी यूनिफॉर्म पूरे दुनिया में पहली बार है जिसे ट्रेडमार्क किया गया है। इनमें से ये किताब है Dalhousie through my eyes. Dalhousie आप जानते हैं एक फेमस हिल स्टेशन है। थ्रू माई आईज ये जो किसने लिखी है ये किताब, इसको लिखा है आ, किरण चड्ढा ने, और इसको रिलीज करा त्रिपुरा के गवर्नर तथागत रॉय ने। तथागत रॉय हैं त्रिपुरा के गवर्नर। अब आपके लिए आज का दूसरा सवाल, त्रिपुरा की राजधानी बताइए क्या है, कमेंट्स में लिख के बताइए। प्रेसिडेंट प्रणब मुखर्जी ने अभी अभी आशियाना अनेक्स ये कहां पे इनॉग्रेट किया? आशियाना अनेक्स इसको किया देहरादून के अंदर, और ये बेसिकली बारह इसमें ड्वेलिंग यूनिट है, यानी कमरे हैं एक तरह के, जहां पे राष्ट्रपति भवन का जो स्टाफ है और जो ऑफिसर है वो रुक सकते हैं। सरकार ने अभी अभी लॉन्च करा है सॉवरन गोल्ड बॉन्ड्स का फर्स्ट ट्रांच 2017-18। इसमें ढाई परसेंट का ब्याज मिलेगा आपको, जो हर छह महीने में सरकार आपको देगी। तो इसमें मैक्सिमम लिमिट कितनी है पर पर्सन पर फिस्कल ईयर, यानी एक व्यक्ति एक साल में कितना इन्वेस्ट कर सकता है सॉवरन गोल्ड बॉन्ड्स में? ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और ये है 500 ग्राम, 500 ग्राम। और जो मिनिमम पूछें तो मिनिमम है वन ग्राम।
नीति आयोग की जो नेशनल कॉन्फ्रेंस हुई चीफ सेक्रेटरी की, वो अभी अभी कहाँ पे हुई? खुद प्रधानमंत्री ने इसमें स्पीच दी थी, ये हुई नई दिल्ली के अंदर। और नीति आयोग के वाइस चेयरमैन हैं अरविंद पंगरिया। मलाला डे हम कब मनाते हैं? मलाला डे पाकिस्तान की नोबेल पीस प्राइज विनर है और कैलाश सत्यार्थी के साथ इन्हें मिला था, दोनों को साथ ही मिला था। कैलाश सत्यार्थी जो बचपन बचाओ आंदोलन जिनका है। मलाला की बहुत बड़ी कहानी है वैसे तो, लेकिन मलाला यूसुफज़ई का पूरा नाम है, इन पर फिल्म भी बनी है, इनकी किताबें भी लिखी जा चुकी हैं इनके ऊपर। और मलाला ने तालिबान से लड़ाई की और कोशिश की पाकिस्तान के अंदर की शिक्षा फैले। तो 12 जुलाई को हम मनाते हैं मलाला डे, क्योंकि 12 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे को इनका जन्म हुआ था और 2012 में इनको सर में गोली मार दी थी, लेकिन ये बच गई। नासा का जूनो जो प्रोब है, ये जुपिटर का, इसने कौन सा आ, सबसे क्लोज फ्लाई बाय कंप्लीट किया है? तो ये जुपिटर पे यानी बृहस्पति ग्रह पे जाने के लिए नासा का है जूनो, याद रखिए ये। और नासा का हेडक्वार्टर वॉशिंगटन में, अमेरिका की स्पेस एजेंसी है। रशिया की स्पेस एजेंसी है रॉसकॉस्मोस, ये भी पूछते हैं। जापान की है JAXA, Japanese aeronautical exploration agency. तो ये सब याद रखिए आप। इसको बोलते हैं great red spot, great red spot. Rural development ministry, जो रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री है हमारी, आपको ये बताना है इनके हिसाब से, इसमें नरेंद्र सिंह तोमर हैं हमारे मिनिस्टर ऑफ रूरल डेवलपमेंट। तो जो फर्स्ट क्वार्टर था 2017-18 का, इसमें रूरल जो रोड है इनकी कितनी एवरेज रही बनने की? टोटल याद रखिए टारगेट हमारा कितना है इस साल, सत्तावन हजार करोड़, सत्तावन हजार किलोमीटर के रोड बन जाने चाहिए इस साल। तो हमारी जो एवरेज है फर्स्ट क्वार्टर में रही 117 किलोमीटर पर डे। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना जो है इसमें हम जोड़ेंगे बहुत सारे ऐसे इलाकों को जहां पे पहले सड़कें नहीं थी। रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने अभी अभी जो recently change integrated GST on aircraft imported on lease basis to what, यानी जो इंटीग्रेटेड जीएसटी है एयरक्राफ्ट जो हम लीज पे बाहर से आयात करते हैं उस पे जीएसटी कितना रखा, उस पे जो रेट है वो कितनी रखी। तो ये इन्होंने पहले पाँच परसेंट थी, अब कर दी ज़ीरो परसेंट। तो इसमें डबल लेवी नहीं होगा, यानी एक तरह का दूसरा कोई इसका कैस्केडिंग इफेक्ट नहीं होगा रेंटल सर्विसेज के ऊपर। नाबार्ड ने अभी अभी सेलिब्रेट करा अपना फाउंडेशन डे। ये नाबार्ड एक्ट के तहत बना था। कब बना था? तो नाबार्ड एक्ट कब की थी? तो 1982 में ये नाबार्ड बना था और जो नाबार्ड एक्ट है वो थी 1981 की। इसने अपने 36 साल पूरे किए हैं। नाबार्ड के चेयरमैन हैं हर्ष कुमार भानवाला, वेरी इंपॉर्टेंट। और एक सबसे important scheme S H G B L P, जिसे बोलते हैं self help group bank linkage, जो 10 करोड़ महिलाओं को फायदा पहुंचा चुकी है लगभग स्कीम, इसके भी 25 साल पूरे हो गए हैं। इनमें से कौन सा राज्य है जिसके कैबिनेट ने अभी अभी अप्रूव करा industrial investment and employment policy? ये किया उत्तर प्रदेश की सरकार ने। उत्तर प्रदेश जहां पे योगी आदित्यनाथ की सरकार है, राम नायक यहाँ के गवर्नर है, और ये सिंगल विंडो क्लियरेंस होगा टाइम बाउंड फैशन के अंदर।
भारत का consumer price inflation, CPI inflation जो है ये आ, सबसे कम पहुंच गया पिछले बहुत सारे सालों में। तो आपको ये बताना है कि कितना हो गया ये, ये अभी हो गया है 1.54, यानी इसके हिसाब से भारत में जो महंगाई है वो काफ़ी कम हो गई है। इनमें से कौन सी कंपनी है जिसने मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के साथ सत्रह हज़ार उन्नीस सौ करोड़ रुपए का रेवेन्यू का टारगेट रखा है, इसके लिए एमओयू साइन किया है? ये किया है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने, और इसके जो चेयरमैन हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर, वो हैं टी सुवर्णा राजू। ये नाम याद रखिए, एच ए एल। ये सबसे ज़्यादा रेवेन्यू अर्न करने का टारगेट है इनका। हमारा जो हेल्थ मिनिस्ट्री है उसने एमओयू साइन किया है इनसे कौन से राज्य, इनमें से कौन से राज्य की सरकार के साथ? ये ट्रांसफ्यूजन मेडिसिन का एक सेंटर सेटअप करेंगे। ट्रांसफ्यूजन मेडिसिन होता है जब आप खून चढ़ाते हैं, उसको बोलते हैं ट्रांसफ्यूजन मेडिसिन, खून या खून के हिस्से जैसे प्लेटलेट्स वगैरह। और याद रखिए ओ नेगेटिव खून किसी को भी दिया जा सकता है और ए बी पॉजिटिव खून किसी का भी लिया जा सकता है। तो इनमें गलती मत करना, कई लोग ओ पॉजिटिव सोचते हैं, ओ पॉजिटिव नहीं है, ओ नेगेटिव है। ओ नेगेटिव यूनिवर्सल डोनर होता है और A B positive universal recipient होता है, यह भी याद रखिए। ये 200 करोड़ रुपए की लागत से बनेगा पश्चिम बंगाल के अंदर, और ये बना गवर्नर हैं इसके केसरी नाथ त्रिपाठी, पश्चिम बंगाल के। 2017 इप्सोस टॉप सिटीज इंडेक्स के हिसाब से कौन सा शहर है, आ, कौन सा शहर है इनमें से जिसने टॉप किया है जहां पे इंडियंस रहना पसंद करेंगे, जहां पे इंडियंस रहना चाहते हैं? तो भारतीयों के लिए अबू धाबी है नंबर वन और दूसरे नंबर पे है मुंबई। अबू धाबी संयुक्त अरब अमीरात, यूनाइटेड अरब अमीरात की राजधानी है, ये याद रखिए। एम्स ने पार्टनर किया है इनमें कौन सी एनजीओ के साथ? ये 50 जो वो उन जो दिव्यांग बूढ़े लोग हैं उन्हें अडॉप्ट करेंगे। तो ये एनजीओ है healthy ageing India, healthy ageing India. Naresh Chander, इनका निधन हो गया। ये भारत के कौन से कंट्री के राजदूत थे? ये इतने जबरदस्त एम्बेसडर थे कि खुद नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया था और इनको श्रद्धांजलि अर्पित की थी। ये थे भारत के अमेरिका में और पद्म विभूषण भी इन्हें मिल चुका है। इंडियन रेलवेज ने जो लोअर बर्थ कोटा है दिव्यांग लोग पैसेंजर्स के लिए, डिफरेंटली एबल्ड पैसेंजर के लिए, to which class of mail and express train, उसे एक्सटेंड कर दिया है। अब कौन सी क्लास ऑफ मेल और एक्सप्रेस ट्रेन के लिए, ये बताना है आपको। ये क्या है? थर्ड एसी के लिए, थर्ड एसी के लिए। अभी सिर्फ स्लीपर क्लास में था, लेकिन अब थर्ड एसी के लिए भी एक्सटेंड कर दिया है। इनमें से कौन सा देश है जो सारे वीपीएन नेटवर्क ब्लॉक करेगा 2018 तक? ये इस देश ने कहा है। सारे वीपीएन, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क, जिसमें आप कोई वेबसाइट खोलते हैं तो पता नहीं चलता कि कहां से आईपी एड्रेस आ रहा है, और ये करेगा चाइना। चाइना में काफ़ी स्ट्रिक्ट लॉज हैं और स्टेट काफ़ी कंट्रोल करती है कि आप क्या एक्सेस कर सकते हैं। हमारा जो पर्यटन मंत्रालय है उसने कितना अमाउंट पुडुचेरी को डेवलप करने के लिए रखा है। पुडुचेरी एक सांस्कृतिक और आध्यात्मिक टूरिज्म सर्किट बनेगा यहाँ पे, तो इसके लिए पुडुचेरी को कितना धन मिलेगा? 107 करोड़ रुपए। और पुडुचेरी की जो गवर्नर है वो है किरण बेदी, मुख्यमंत्री हैं वी नारायण स्वामी।
इनमें से कौन से मार्शल आर्ट स्टार और बिजनेसमैन है जिन्होंने मंगोलिया का प्रेसिडेंशियल रन ऑफ इलेक्शन जीत लिया है? मंगोलिया के यानी नए प्रेसिडेंट अब ये होंगे, इनका नाम है खल्तमा बुतुल्गा। मंग, जो मंगोलिया है इसकी मुद्रा है टोगरोग, टोगरोग, और उलान बतार है इसकी राजधानी। मंगोलिया में एक मरुस्थल भी है जिसको बोलते हैं गोबी मरुस्थल, ठंडा मरुस्थल है ये। नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने ये कहा है कि इनमें से कौन सी नदी है जिसके 100 मीटर तक आप कोई भी डेवलपमेंट नहीं कर सकते, इसको ऑब्जर्व होगा नो डेवलपमेंट जोन, इस नदी में प्रदूषण ना हो इसलिए यह किया गया है गंगा के लिए, और ये इसलिए भी किया गया है जिससे गंगा में गंदगी ना बढ़े। गंगा के लिए जो मिशन है वो है नमामि गंगे, जिसको national mission for clean Ganga चलाता है, और इसके लिए जो मिनिस्टर है वो है उमा भारती। ये जो स्ट्रेच है खासकर ये है हरिद्वार से उन्नाव तक। जीएमआर गोवा इंटरनेशनल एयरपोर्ट, इन्होंने एक डेट फैसिलिटी एग्रीमेंट करा 1330 करोड़ रुपए का। ये कौन सा ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट के डेवलपमेंट के लिए करा है जो मोपा में है? ये इसके लिए इन्होंने एक bank से करार किया है डेट फैसिलिटी एग्रीमेंट 1330 करोड़ रुपए का। ये कौन सा bank है? ये bank है एक्सिस bank, और एक्सिस bank की शिखा शर्मा है सीईओ, शिखा शर्मा। इनमें से क्रिप्टो करेंसी फॉर बिगिनर नाम की एक बुक लॉन्च हुई है। तो बहुत सारे कॉइन होते हैं जैसे बिटकॉइन वगैरह, ये सब क्रिप्टो करेंसी बोलते हैं इन्हें। इस किताब को लिखा किसने है? ये बुक्स एंड ऑथर से क्वेश्चन है, इसको लिखा है अमित भारद्वाज ने। अमित भारद्वाज क्रिप्टो करेंसी के ऊपर ये कई सारी किताबें लिख चुके हैं। आईडीएफसी लिमिटेड ये इनमें से कौन सी कंपनी के साथ मर्जर करना चाहती है और ये संभावना बनी हुई है कि ये मर्जर करेगी? ये है श्री राम ग्रुप। श्री राम ग्रुप ये इसके साथ अपना जो मर्जर फाइनेंशियल सर्विसेज का है वो करना चाहती है। आईडीएफसी जो bank है, इसके अभी मैनेजिंग डायरेक्टर थे एमडी राजीव लाल थे, और अभी देखना होगा कि नया इसका जो मैनेजिंग डायरेक्टर है वो कौन है। वेन रूनी ये मैनचेस्टर यूनाइटेड फुटबॉल क्लब में खेले बहुत बार और इंग्लैंड की तरफ से सबसे ज़्यादा गोल मार चुके हैं ये आज तक। मैनचेस्टर यूनाइटेड फुटबॉल क्लब इन्होंने छोड़ दिया है और ये कौन से क्लब ज्वाइन कर लिया है? ये अब चले गए हैं एवर्टन फुटबॉल क्लब में। ये इनका बचपन का क्लब है और मैनचेस्टर यूनाइटेड जो फुटबॉल क्लब है इसके जो कोच हैं वो हैं Jose Mourinho. Special economic zone ये बनाने का बोर्ड ऑफ अप्रूवल मिल गया है। इनमें से धीरूभाई अंबानी एरोस्पेस पार्क बनेगा और ये कहाँ पे बनेगा? धीरूभाई अंबानी एरोस्पेस पार्क ये बनेगा नागपुर के अंदर। ये सबसे बड़ा ग्रीनफील्ड एरोस्पेस पार्क होगा, दो सौ नवासी एकड़, इसमें पैंसठ सौ करोड़ रुपए लगेंगे। ये लगेगा नागपुर में। इनमें से किस व्यक्ति को goods and services tax intelligence यानी जीएसटीआई का डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया है, अपॉइंट किया गया है? इनका नाम है जॉन जोसेफ। और ये नया नाम है जो directorate general of central excise intelligence पहले से बोलते थे, डीजीसीआई। तो ये भी पूछ सकते हैं डीजीसीआई का नाम पलट के क्या रखा गया है? डीजी जीएसटीआई रखा गया है। और ये बोलते हैं directorate general of central excise intelligence. ये पोस्ट तब से खाली है जब से आर के महाजन ये पोस्ट ये छोड़ गए थे।
जो यूरोप की पार्लियामेंट है उन्होंने अभी अभी अपना अप्रूवल दे दिया है। ये एक कॉपरेशन डील साइन हुई है, हुई है ईयू और कौन से देश के बीच में? यूरोपियन यूनियन किस, कौन से कंट्री के साथ कॉपरेट करेगा? ये देश है क्यूबा, क्यूबा की राजधानी है हवाना और क्यूबा की करेंसी है पीसो। यूरोपियन पार्लियामेंट का हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स में, जो बेल्जियम की राजधानी है। भारत इनमें से आ, कौन से फोरम के अंदर रिप्रेजेंटेशन करेगा, यानी अपना रिप्रेजेंटेटिव भेजेगा? ये फोरम है global foreign exchange committee. So answer है A, global foreign exchange committee. ये नया कॉन्स्टिट्यूट, नया फोरम है ये, जिसको सेंट्रल बैंकर्स और एक्सपर्ट्स ने बनाया है। पक्किर स्वामी चंद्रशेखरन, इनका निधन हो गया। ये मशहूर क्या थे? ये बहुत ही मशहूर फॉरेंसिक एक्सपर्ट थे। बहुत बड़े बड़े केसेस इन्होंने देखे हैं, जैसे राजीव गांधी की जब हत्या हुई थी तो उनकी बॉडी का जो पोस्टमार्टम था इन्होंने किया था। और जो पंद्रह सौ साल पुराना जो पत्थर जिसे कहते हैं नटराज का आइडल जो यूके से वापस आया था, उसकी जांच इन्होंने की थी। पद्म भूषण भी नहीं मिला हुआ है। इनमें से कौन सा bank है जिसने पार्टनरशिप करी है इंटर अमेरिकन इन्वेस्टमेंट कॉर्पोरेशन के साथ? ये भारत और लैटिन अमेरिका और कैरेबियन जो वेस्ट इंडीज वगैरह है उनमें कॉपरेशन करेगा इसके बढ़ाने के लिए। ये किया है एक्सिस bank ने। और जैसा मैंने बताया इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और ये पहला bank है जिसने इस तरह का एग्रीमेंट कोई किया है और शिखा शर्मा इसकी सीईओ है। इनमें से कौन सी गाड़ी बनाने वाली कंपनी है जिन्होंने ये कहा है कि वो फ्यूल पावर्ड पैसेंजर व्हीकल बनानी बंद कर देंगी, सिर्फ बिजली से चलने वाली गाड़ियां बनाएंगी चार पहियों वाली 2019 तक। ये कौन सी कंपनी ने कहा है? ये कहा है वोल्वो ने। वोल्वो जो कंपनी है ये स्वीडन की कंपनी है, याद रखिए, स्वीडन की। अभी अभी दो दिवसीय इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुई फाइनेंशियल मार्केट और कॉर्पोरेट फाइनेंस पे। इसको कौन से आईआईटी ने होस्ट किया था? इसको होस्ट किया आईआईटी खड़गपुर ने। अब आपके लिए आज का तीसरा सवाल, कौन सा आईआईटी है जो क्यूएस रैंकिंग में हाईएस्ट रेटेड है भारत के अंदर? यानी भारत का क्यूएस रैंकिंग जिसे बोलते हैं क्वाड्रुपल साइमंड रैंकिंग, उसमें भारत का कौन सा आईआईटी है जो नंबर वन है भारत में? आईआईटी ही नहीं, ओवरऑल नंबर वन है। और क्यूएस में जो नंबर वन है वो है एमआईटी, ये भी याद रखिए, MIT Massachusetts Institute of Technology है नंबर वन दुनिया में। इनमें से कौन सा राज्य है जो पहला राज्य बना जिसने मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखी है? अगर आप कोऑपरेटिव बॉडीज के इलेक्शन में लड़ना चाहते हैं तो इतना पढ़ा लिखा आपको जरूर होना चाहिए। ये रखा है राजस्थान ने, ये पहला राज्य बना। एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है इन्होंने क्लास फाइव से लेकर क्लास एट तक रखी है। और राजस्थान के गवर्नर हैं Kalyan Singh, Kalyan Singh. National consultative workshop हुई GEM, government e market place model के ऊपर, ये कौन से मंत्रालय ने ऑर्गेनाइज की थी? ये की थी कॉमर्स एंड इंडस्ट्री ने, निर्मला सीतारमन इसकी मंत्री हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जीईएम पांच स्टेट और एक यूनियन टेरिटरी मिलकर इसे अडॉप्ट कर चुके हैं और पांच लाख करोड़ रुपए का लगभग इसमें ट्रेड किया जाएगा, ये टारगेट सरकार ने रखा है, जिससे पारदर्शिता बढ़ेगी। इसमें जो बायर और सेलर है उनको इलेक्ट्रॉनिकली कनेक्ट कर दिया गया है।
अभी अभी National Rifle Association of India के प्रेसिडेंट जिन्हें री इलेक्ट कर लिया है चार साल के लिए, और इनका नाम क्या है? इनका नाम है रनिंदर सिंह। ये दोबारा बन गए हैं president National Rifle Association of India के। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर पद से इस्तीफा किसने दे दिया है? ये और इनको जो रिप्लेस करेंगे वो है कर्ट डेलबेन, इनका नाम है जिम डुबोइस। अभी अभी एक पेपर पब्लिश हुआ है जर्नल एस्ट्रोनॉमी एंड एस्ट्रोफिजिक्स के अंदर, उसके हिसाब से साइंटिस्ट ने सबसे छोटा जो तारा है हमारे गैलेक्सी में वो खोज लिया है। धरती से कितना दूर है ये तारा? ये धरती से 600 प्रकाश वर्ष दूर है, 600 लाइट ईयर्स दूर है ये। अभी अभी इनमें से किसको ऑटिज्म के लिए वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने गुडविल एम्बेसडर बनाया है साउथ ईस्ट एशिया रीजन के लिए? इनका नाम क्या है? ये बांग्लादेश नेशनल एडवाइजरी कमेटी और for autism and neuro development disorder की चेयरमैन है, इनका नाम है साइमा वाजिद हुसैन। इनमें से कौन सी एयरलाइन कंपनी है जिसने नॉन वेज फ़ूड पैसेंजर को देना बंद कर दिया है इकोनॉमी क्लास पैसेंजर को? सारी डोमेस्टिक फ्लाइट्स में नॉन वेज फ़ूड नहीं मिलेगा। ये किया है एयर इंडिया ने। एयर इंडिया एयर इंडिया के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं Ashwani Lohani. Non veg food अब सिर्फ बिजनेस और एग्जीक्यूटिव क्लास में मिलेगा। इनमें से आ, कौन व्यक्ति हैं जिन्हें इंडियन इंडोर क्रिकेट टीम ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? ये पूर्व क्रिकेटर है, इनका नाम है संदीप पाटिल। संदीप पाटिल। दसवां अध्याय world indoor cricket federation world cup ये खेला जाएगा दुबई के अंदर सितंबर में। इनमें से कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश है जिसे हाईवे लिक्वर बैन पे एग्जेम्पशन मिल गया, यानी इस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश को हाईवेज पर शराब बंद करना अनिवार्य नहीं है? ये दो हैं, अरुणाचल प्रदेश और अंडमान एंड निकोबार। सो आंसर है one and two, Arunachal Pradesh, Andaman and Nicobar. और सिक्किम और मेघालय में भी नहीं है। सिक्किम और मेघालय वहां पर भी जरूरी नहीं है आपको हाईवेज के ऊपर बैन करना। हाईवे से 500 मीटर दूर आप मतलब जो सेल है वो बैन है 500 मीटर, नेशनल और स्टेट हाईवे दोनों पर, लेकिन सिक्किम, मेघालय, अरुणाचल और अंडमान में नहीं है। अभी अभी ब्रिक्स लीडर्स की एक इनफॉर्मल मीटिंग हुई, तो ये कहां पर हुई थी? ये हुई थी, अभी वैसे नोवा ब्रिक्स समिट होने वाला है चाइना में, इस बार होगा जियामेन में। एट्थ ब्रिक्स समिट पिछले साल भारत में हुआ था, तो ये सब याद रखिए। इनफॉर्मल मीटिंग इनकी हुई जर्मनी के अंदर। इनमें से किस व्यक्ति को विस्तारा एयरलाइन का सीईओ अपॉइंट कर लिया गया है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विस्तारा एयरलाइन टाटा एयरलाइंस और सिंगापुर एयरलाइंस के बीच में जॉइंट वेंचर है, और ये इनका नाम है लेस्ली थंग। लेस्ली थंग टाटा और सिंगापुर एयरलाइंस के बीच में है विस्तारा। पहली बार टाटा स्टील ने एक तीन मेगावाट का सोलर पीवी पावर प्लांट लगाया है। इनमें से कौन सी आयरन और माइन के ऊपर ये लगाया है इन्होंने? ये लगाया है झारखंड में और इसका नाम है नोआ मुंडी। झारखंड के रघुबर दास मुख्यमंत्री हैं, तो याद रखिए नोआ मुंडी। और द्रौपदी मुर्मू वो हैं वहां के गवर्नर।
कौन से भारतीय क्रिकेटर हैं, महिला हैं ये, ये पहली महिला बनी जिन्होंने 6000 रन मार दिए वनडे मैच में, और अभी आज भी मैच था उसमें भी इन्होंने 107 या 108 रन कुछ बनाए हैं। इनका नाम है मिथाली राज, ये कैप्टन भी हैं, कैप्टन भी हैं ये। और इन्होंने किसका रिकॉर्ड तोड़ा ये भी पूछ सकते हैं। इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा है शार्लोट एडवर्ड्स का, शार्लोट एडवर्ड्स। और इनका एक रिकॉर्ड और है, अ, 7 लगातार वनडे मैचेस में 50 लगाने का। कितने कंट्री हैं जिन्होंने पहला first ever treaty to ban nuclear weapon उसको अप्रूव करा है, यानी पहला प्रयास जो नाभिकीय ऊर्जा निर्मित हथियार हैं, न्यूक्लियर बम, एटम बम वगैरह, उनको बैन करने के लिए जो प्रयास था उसको कितने कंट्रीज ने पहली बार अप्रूव करा है। टोटल देश हैं इसमें 122। एक अभी 9 देश है दुनिया में जिनके पास न्यूक्लियर हथियार हैं। तो ये था इस भाग 2। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और वो जो एक करेक्शन मैंने छोटी सी बताई थी वो कर लीजिए, वो फिफ्थ है जो रग्बी टीम में जो हमारी पोजीशन आई है रग्बी टीम की, इंडिया, इंडिया फीमेल अंडर 18, उसके अलावा कोई गलती नहीं थी वीडियो में। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग और देखते रहिए study I Q.